अस्सलाम वालेकुम students, hope so you all will be fine and safe by the grace of Allah Almighty. Mathematics का यूनिट वन कर रहे थे हम, आज हम इसके एक्सरसाइज टू का पार्ट टू करेंगे। पार्ट वन मैंने पहले अपलोड कर दिया है तो वो भी आप देख लीजिएगा, उससे आपको इस पार्ट की अच्छे से समझ आएगी। तो पार्ट टू जो है वो भी हमारे पास Addition and Subtraction पर कंसिस्ट करता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है हमारे पास, Sadia bought a plot for S six hundred fifty nine thousand eight hundred fourteen and another plot seven hundred ninety nine thousand nine hundred and ninety nine. Find the total amount she spend. बच्चे जब भी आपके पास यहाँ पे वर्ड आएगा टोटल अमाउंट तो आपने क्या करना है, आपने प्लस करना है, और जब आपके पास वर्ड आएगा लेफ्ट अमाउंट तो आपने माइनस करना है। ये हमारे पास दो वर्ड्स हैं, total amount and left amount. जब टोटल आएगा तो प्लस करेंगे, जब लेफ्ट आएगा तो हम माइनस करेंगे। तो अपनी इक्वेशन बनाते हैं। Price of one plot six hundred fifty nine thousand eight hundred fourteen, price of another plot seven hundred ninety nine thousand nine hundred ninety nine. अब इसकी टोटल अमाउंट करनी है, तो जब भी टोटल अमाउंट आएगा हम क्या करेंगे, हम प्लस करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, नाइन में फोर प्लस करेंगे तो हमारे पास थर्टीन आ जाएगा, थ्री हम लिख लेंगे और वन हमारे पास ऊपर कैरी चला जाएगा। अब यहाँ पे वन में वन प्लस करेंगे तो टू आ जाएगा, टू में नाइन प्लस करेंगे तो हमारे पास इलेवन आ जाएगा, वन नीचे लिखेंगे वन कैरी चला जाएगा हमारे पास, एट में वन प्लस करेंगे नाइन और नाइन नाइन एटीन आ जाएगा, one plus nine ten and nine हम इसमें प्लस करेंगे तो हमारे पास नाइनटीन आ जाएगा, five plus one plus nine fifteen और यहाँ पे सिक्स में वन प्लस करेंगे तो सेवन और सेवन में सेवन प्लस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा फोर्टीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, Aman has an annual income of Rs 456,750. He spent Rs 125,295 on the construction of a masjid. How much amount is he left with? तो यहाँ पे लेफ्ट का वर्ड यूज़ हुआ है, जब भी लेफ्ट का वर्ड यूज़ होगा तो हम माइनस करने वाले हैं। तो जैसे कि मैंने आपको ऊपर भी बताया था कि जब लेफ्ट का वर्ड यूज़ होगा तो हम उसमें माइनस करेंगे। चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। तो इसमें एनुअल इनकम हमारे पास है four hundred fifty six thousand seven hundred and fifty, amount for construction of masjid one hundred twenty five thousand two hundred ninety five. अब यहाँ ज़ीरो में से फाइव नहीं निकल सकता तो हम क्या करेंगे, ज़ीरो जो है वो फाइव के पास जाएगा और वहाँ से वन बोरो ले लेगा, तो ज़ीरो बन जाएगा टेन और टेन में से जब हम फाइव निकालेंगे तो हमारे पास रह जाएगा फाइव। तो ये जो फाइव था ये रह गया था फोर। अब फोर में से भी नाइन नहीं जा सकता तो फोर क्या करेगा, सेवन के पास जाएगा और यहाँ से वन बोरो ले लेगा, तो फोर बन जाएगा फोर्टीन। फोर्टीन में से नाइन निकालेंगे तो हमारे पास रह जाएगा फाइव और सेवन जो था वो सिक्स रह गया था, तो सिक्स में से टू निकालेंगे तो हमारे पास बन जाएगा फोर। अब सिक्स में से फाइव निकालेंगे तो वन, फाइव में से टू निकालेंगे थ्री, फोर में से वन निकालेंगे तो हमारे पास आ जाएगा थ्री।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Lahore has a population of 459,814 in one town and 325,919 in another. अब इस क्वेश्चन में हमारे पास दो पार्ट हैं। पार्ट ए में उन्होंने पूछा है what is the total population of both the town. तो फिर से वर्ड हमारे पास आ गया टोटल का। तो जब हमारे पास वर्ड टोटल का आएगा तो हमने क्या करना है, हमने प्लस करना है। Population of one town 459,814, population of another town 325,919। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इन्हें प्लस कर लेंगे यानी कि टोटल कर लेंगे। तो 4 में 9 प्लस किया 13, 3 नीचे रह जाएगा, 1 ऊपर कैरी चला जाएगा, 1 प्लस 1 एंड 1 3, 8 में 9 प्लस करेंगे तो 17, 7 नीचे रह जाएगा, 1 ऊपर चला जाएगा, 9 प्लस 1 10, 10 प्लस 5 15, 5 प्लस 1 6, 6 प्लस 2 8, 4 में 3 प्लस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 7। इसका बी पार्ट है what is the difference between their population. अब डिफरेंस भी हमारे पास माइनस होता है यानी कि फ़र्क। तो यहाँ पे जब भी डिफरेंस का वर्ड आएगा तो आपने इसे माइनस करना है। तो यहाँ पे हम इसे माइनस करेंगे। Population of one town 459,814, population of another town 325,919। तो अब हम इनके डिफरेंस निकालते हैं। 4 छोटा है और 9 बड़ा है तो 4 में से 9 नहीं निकाल सकते। 4 जाएगा 1 के पास और यहाँ से हम 1 बोरो ले लेंगे और 1 0 रह जाएगा। तो 4 बन गया 14, 14 में से 9 गए तो यहाँ पे हमारे पास 5 रह जाएगा। तो 0 जो है 0 जाएगा 8 के पास भागता भागता और वहाँ से ले आएगा 1 बोरो। तो यहाँ पे 8 जो था वो 7 रह जाएगा और 0 बन जाएगा हमारा 10। 10 में से 1 गए 9 रह गया और 7 में से 9 नहीं जा सकती तो 7 क्या करेगा, 9 के पास जाएगा और वहाँ से 1 बोरो ले लेगा। तो 7 बन जाएगा 17 और 9 रह जाएगा 8। तो 17 में से हम 9 निकालेंगे तो यहाँ पे रह जाएगा हमारे पास 8 और 8 में से हम 5 निकालेंगे तो यहाँ पे रह जाएगा 3। 5 में से 2 निकालेंगे तो यहाँ पे रह जाएगा 3 एंड 4 में से 3 निकालेंगे तो हमारे पास रह जाएगा 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the annual yield of mango orchard is 656,565 kilogram. In the second year the yield of mango orchard decreased by 100,984 kilogram. How much mango was produced in the second year? Annual yield of mango orchard 656,565. In second year the yield is decreased 100,984. तो इसमें हमने क्या करना है, इसमें हमने इसका डिफरेंस निकालना है। Production of mango in second year, तो 5 में से 4 गए 1 आ जाएगा। यहाँ पे 6 छोटा है, 8 हम उसमें से नहीं निकाल सकते तो हम क्या करेंगे, 6 जो है वो 5 से 1 बोरो ले लेगा।
तो सिक्स बन जाएगा सिक्सटीन और सिक्सटीन में से जब हम एट निकालेंगे तो हमारे पास रह जाएगा एट और जो फाइव था वो रह गया था फोर। अब फोर में से भी नाइन नहीं निकल सकते तो फोर जाएगा सिक्स के पास और यहाँ पे सिक्स काटेंगे और यहाँ पे सिक्स रह जाएगा फाइव और फोर बन जाएगा फोर्टीन। तो फोर्टीन में से नाइन गए फाइव, फाइव में से ज़ीरो गए फाइव, फाइव में से ज़ीरो फिर से गए तो फाइव एंड सिक्स में वन गया फाइव। यहाँ हमारे पास आंसर बनेगा five hundred fifty five thousand five hundred and eighty one. Next question है question number seven. The government built 386,655 houses for the homeless in one year. The second year, 24,521 fewer homes were built than the previous year. How many houses did the government build in both the years? तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, houses built in one year 386,655, fewer home built in second year 24,521, houses built in second year. तो यहाँ पे बेसिकली डिफरेंस पूछा जा रहा है और डिफरेंस में हम क्या करते हैं, हम माइनस करते हैं। तो यहाँ पे हम माइनस करेंगे, फाइव में से हम वन निकालेंगे तो फोर रह जाएगा, फाइव में से टू गए थ्री, सिक्स में से फाइव गए वन, सिक्स में से फोर गए टू, एट में से टू गए सिक्स एंड थ्री का थ्री। Then है houses built in first year 386,655, houses built in second year 362,134। अब यहाँ पे हमने इसका टोटल करना है, टोटल हाउसेज बिल्ट इन दोनों सालों में कितने घर बने। तो फाइव में फोर प्लस करेंगे नाइन, फाइव में थ्री प्लस करेंगे एट, सिक्स में वन प्लस करेंगे सेवन, सिक्स में टू प्लस करेंगे एट, एट में सिक्स प्लस करेंगे फोर्टीन, फोर नीचे रह जाएगा और वन कैरी चला जाएगा। Three plus one four and four plus three seven. Next question number eight है, Fatima has Rs 954,888 in her bank account. If she withdraws Rs 135,600 from the bank to buy a laptop, how much money is she left with? Money in bank account 954,888. Money withdraw from bank 135,600. अब यहाँ पे हमने क्या करना है, हमारे पास है लेफ़्ट अमाउंट और मैंने आपको बताया था कि जब आपके पास आ जाए लेफ़्ट अमाउंट तो आपने करना है माइनस, और जब आपके पास आ जाएगा टोटल तो आपने करना है प्लस, और जब वर्ड आ जाए आपके पास डिफरेंट तो आपने उसका डिफरेंस निकालना है, यानी कि उसे भी आपने माइनस करना है। तो एट में से ज़ीरो गए एट, एट में से ज़ीरो गए एट, एट में से सिक्स गए टू, फोर में से फाइव नहीं जा सकते तो हम क्या करेंगे,
हम फाइव से वन बोरो ले लेंगे और फोर बन जाएगा हमारा फोर्टीन। बेसिकली यहाँ पे थ्री नहीं आना तो इसे मैं कट कर रही हूँ और ऊपर आपने उसे फोर्टीन बना देना है।
तो 14 में से 5 गए 9, 4 में से 3 गए 1 एंड 9 में से 1 गए 8। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number 9। A factory owner gave Rs 448,870 as reward to his employees in one year. In a second year, rest 437,995 were given as reward. तो इसका ऑप्शन 1 है हमारे पास, what is the total amount given as reward in both the years, and B है in which year the factory owner gave less reward and how.
Reward given in one year 448,870. Reward given in second year 437,995. तो इसमें हमने इसकी टोटल अमाउंट फाइंड करनी है। ज़ीरो में फाइव प्लस करेंगे फाइव, सेवन में नाइन प्लस सिक्सटीन, सिक्स नीचे लिखेंगे वन कैरी चला जाएगा, एट में वन प्लस करेंगे nine and nine plus nine eighteen, eight में वन प्लस करेंगे nine, nine plus seven six, sixteen, four में वन प्लस करेंगे फाइव, फाइव में थ्री प्लस करेंगे एट एंड फोर में फोर प्लस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा एट। बी पार्ट है इसका reward given in one year 448,870, reward given in second year 437,995। तो इसमें अब हमने डिफरेंस फाइंड करना है और जब डिफरेंस फाइंड करते हैं तो हम माइनस करते हैं। यहाँ पे ज़ीरो में से फाइव नहीं जा सकता तो हम क्या करेंगे, सेवन से वन बोरो ले लेंगे तो हमारे पास बन जाएगा टेन। टेन में से फाइव गए तो फाइव आ जाएगा। अब यहाँ पे सिक्स रह गया था तो सिक्स में से नाइन भी नहीं जा सकता तो हम क्या करेंगे, एट से वन बोरो ले लेंगे और सिक्स बन जाएगा सिक्सटीन। तो सिक्सटीन में से हम नाइन निकालेंगे तो यहाँ पे रह जाएगा सेवन और एट जो था वो सेवन रह गया था। अब सेवन में से भी नाइन नहीं जा सकता तो हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वाला जो एट है वहाँ से वन बोरो ले लेंगे और हमारा सेवन बन जाएगा सेवनटीन। सेवनटीन में से नाइन गए एट, सेवन में से सेवन गए ज़ीरो, फोर में से थ्री गए वन एंड फोर में से फोर गए तो ज़ीरो। वो लिखें या ना लिखें कोई बात नहीं होती। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number 10। Farhan donates Rs six million to two Edhi organisation. If he pays three hundred eighty five thousand and nine hundred ninety to one Edhi organisation, how much will he pay to the other organisation? तो donation given the two organization 6 million, donation given to first organization 385,990। तो इसमें हम क्या करेंगे, donation given to second organization, इसमें हम इसे माइनस करने वाले हैं, सब्ट्रैक्ट करने वाले हैं। तो ज़ीरो में से ज़ीरो गए ज़ीरो, यहाँ पे ज़ीरो में से नाइन नहीं जा सकता तो हमें बोरो चाहिए वन। नेक्स्ट जाएंगे तो ये भी तो ज़ीरो है तो इसके पास भी कुछ नहीं है तो उससे भी हम क्या करेंगे, नेक्स्ट जाएंगे, उससे नेक्स्ट जाएंगे तो वो खुद ज़ीरो है। अब उससे भी नेक्स्ट जाएंगे वो भी ज़ीरो है और उसके बाद हमारे पास जो लास्ट में है सिक्स, वहाँ से हम वन बोरो लेंगे तो वो वाला सिक्स रह जाएगा फाइव और उसके बाद वाला जो ज़ीरो है वो बन जाएगा टेन। फिर हम क्या करेंगे, टेन को बनाएंगे नाइन और उससे पीछे वन बोरो ले जाएंगे तो वो बन जाएगा टेन। फिर से उसे काटेंगे और वो बन जाएगा नाइन और उससे पीछे जाएंगे और वो बन जाएगा टेन। तो फिर उसे काटेंगे और वो बन जाएगा नाइन और उससे पीछे हमारे पास आ जाएगा टेन। तो टेन में से नाइन गए हमारे पास आ जाएगा वन, फिर नाइन में से नाइन गया हमारे पास आ जाएगा ज़ीरो, नाइन में से फाइव गए फोर, नाइन में से एट गया वन एंड फाइनली फाइव में से थ्री गए तो टू। आज का लेक्चर यहीं तक था। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी और समझ में आई होगी।